बुलुश्री प्राणनाथ प्यारे की, बुलुश्री सद्गुरु महाराज की प्राणाधर सुन्दर साथ जी आज का विशे जो है वाणी का कोई गहन विशे में नहीं ले रहा हूँ एक ऐसा विशे है जो समाज में काफी विवाद दिता है और मुझे लगता है कि ब्रह्मो वाणी की प्रकास में वैसे तो कोई भी विवाद नहीं रहता है जब तक कि हम जान बुझ करके विवाद ना करना चाहें क्योंकि वाणी का प्रकास हम कहते हैं प्राण्याजी के वाणी को और प्राण्याजी को दोपहर का सूरज दोपहर के सूरज में छोटी सी चीटी भी अगर जमिन में चल रहे होते हैं तो वो भी दिखाए देता है तो कोई भी ऐसा भेद नहीं है जो इस पस्ट ना हो बस सर्थ इतनी है कि उस रहस्य को समझने के लिए और उस विवाद को सुल जाने के लिए निश्पक्ष हो करके सत्य को ग्रहण करने की और असत्य को त्यागने की प्रवृति होने चाहिए किसी भी मनुष्य का एक जो सामान्य सिध्धान्त होता है वो ये होता है सामान्य रूप में मैं विशेस मनुष्य के बात नहीं कर रहा हूँ जो सामान्य मनुष्य हैं जो धर्म को वास्तविक रूप से नहीं जानते हैं नहीं समझते हैं और उस पर चलने का प्रयास नहीं कर रहे हैं अथमा नहीं चल रहे हैं उनकी सामान्य प्रवृति यह होती है कि अगर कोई विक्ति गलती कर रहा है और उस विक्ति को अगर उसकी गलती बता दी जाए उसको अंदर से तो लगेगा कि हां मैं गलत हूँ लेकिन उसका जो अहम है वो अंदर से बोलेगा कि मैं कैसे मान लो गल्ती तो है मेरी लेकिन मैं कैसे मान लो तो जब तक ये अहम भाव और उसको छोड़ने के लिए एक जो साहस चाहिए वो साहस किसी के अंदर नहीं होता है तब तक कोई भी विक्ति असत्य को छोड़कर सत्य की तरफ प्रवृत नहीं हो पाता है एक और बात मैंने कहे कि उसके अंदर स्वार्थ नहीं होना चाहिए स्वार्थ कैसा क्योंकि सत्य और असत्य में स्वार्थ की बात कहां से आगई ये सवाल हो सकता है स्वार्थ इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि कोई भी स्वार्थी व्यक्ति सत्य को सत्य नहीं कह सकता या किसी अपने व्यक्ति के जूट को जूट नहीं कह सकता या फिर जिस जूट से उसका व्यवसाय चल रहा हूँ वो ये नहीं कह सकता कि मैं जूटा हूँ क्योंकि उसमें उसका स्वार्थ चीपा है जो इस स्वार्थ से उपर उठा है वही कह सकता है कि चाहे अपनी गलती हो चाहे दूसरे की गलती हो चाहे स्वयम असत्य मार्ग पर चल रहा हो चाहे उसका कोई नजदी की वो उसे असत्य सावित कर सकता है या असत्य कहने की हिम्मत कर सकता है ब्रह्मोवाणी के प्रकास में वैसे तो हर भेद इस्पस्ट है मैं आज बात करने जा रहा हूँ हमारे समाज में विवादित एक विश्य की निजानन्द संप्रदाय की पध्धती सबको याद होगी सायद जिनको याद नहीं होगी उनको याद कर लेना चाहिए क्योंकि वो कैसे निजानन्दी जिसको निजानन्द संप्रदाय की पध्धती ही याद न हो तो निजानन्द संप्रदाय की पध्धती में एक चोपई आती है जिसमें कहा है सास्त्र श्रमण श्री भागवत आगे क्या है? बुध्य जागरत को ज्यान जवाब देते जाएगा जिस भी प्रशन का जवाब आपको आए और जिसका ना आए वो राजी की क्रिपा से मैं देने की कोशिश करूँगा तो चोपई के रिए सास्त्र श्रमण श्री भागवत बुध्य जागरत को ज्यान जितने भी महानुभाव इस चोपई का अर्थ करते हैं वो सामनी रूप में ये कहते हैं कि हमारे जो सास्त्र है वो भागवत है जो की कौनची बुद्धी का ज्यान है? जागरत बुद्धी का ज्यान है और यही एक चोपई है जिसका अर्थ हमारे पुरे समाज को गुमरा कर रहा है क्योंकि आज हम देख रहे हैं अभी अभी हमारे समाज के सबसे प्रतिष्ठित मंदिरों में से सबसे प्रतिष्ठित संस्थाओं में से एक संस्था है जिसने तार्तम अवतरण होने के लगबग 364 वर्स हुए होंगे तो उसके अवसर पर एक कार्यकम रखा है जहां 108 वानी का पारायन है और भागवत का भी पारायन है तो वानी के पारायन की जो सेवा है उसमें यजमान जो बोलते हैं वानी के यजमान की सेवा रखी है 11,000 रुपए और भागवत के लिए वही सेवा है 5,000,000 रुपए कितना अंतर है अगर कोई सामन ये द्रिष्टी से भी सोचे कि क्या वानी की महिमा भागवत के तुलना में इतनी कम है mathematics लगा करके भी भाव को एक तरफ रख करके mathematics भी लगाए तो कहां 11,000 और कहां 5,000,000 रुपए तो वानी की महिमा को कितना छोटा कर दिया है जिस वानी के सामने भागवत का अस्तित्व एक और सुन्य के समान है एक और सुन्य का मतलब गणित अगर आपने थोड़ी बहुत बढ़ रखी है तो सुन्य से एक कितना बड़ा है कितना बड़ा है अनन्द गुना बड़ा है क्योंकि सुन्य तो सुन्य है और सुन्य का मतलब कुछ नहीं और एक का मतलब है एक है स्वपनिक बुद्धी का ग्यान और एक हे जागरित और निज बुद्धी का ज्यान क्योंकि अब आप सोच रहे होंगे कि पहले चोपाई में तो कहा सास्त्र स्रवन श्री भागवत बुद्ध जागरत को ज्यान मैं उसे स्वपनिक बुद्धी का ज्यान कैसे कह रहा हूँ सबसे पहली बात वाणी की एक चोपाई लगबग प्रत्यक सुन्दर साथ को याद होगी एते दिन त्रैलोक में हुती बुद्ध सुपन एते दिन का मतलब कितने दिन? कब तक की बात करें उस चोपाई में? एते दिन त्रैलोक में हुती बुद्ध सुपन का मतलब जब तक देव चंद्रजी के माध्यम से तार्तम की पहली चौपाई का अवतरण नहीं हुआ था तब तक इस स्वपनिक ब्रह्माण में कौन सी बुद्धी का ज्यान था? भागवत कब का ज्यान है? उससे पहले का या बाद का? पहले का ज्यान है इसका मतलब कौन सी बुद्धी का ज्यान है? सौपनिक बुद्धी का ज्यान है फिर सास्त्र श्रवन श्री भागवत बुद्ध जागरत को ज्यान क्यूं कहा है? इसमें एक रहस्य है निजानेंद संप्रदाय की पध्धती क्या है आपको बताए? हरिद्वार में जितने भी साधू महात्मा आये थे हम कहते ना आये खट दर्शनी, खट सास्त्रवेदी एक तो योगमाय का प्रसंग है एक हरिद्वार का प्रसंग है जाहिरी रूप से तो वहाँ छे दर्शन के आचरी आये हुए थे चारों वेदों के विद्वान आये हुए थे वैश्णव के रामानुज, निमानुज, विश्णुश्या, माधवाचारे ऐसे मतानुए आये हुए थे दस नाम सन्यासी और उनके साथ मान्यताओं वाले, साथ मन्याओं वाले लोग आये हुए थे चारों आस्रमों के लोग आये हुए थे तो वहाँ स्रीजी पहले तो एक जिग्यासू बन करके जाते हैं उनके साथ बात होती है उनका पक्ष सुनते हैं उनका पक्ष सुनने के बाद में सभी के पक्ष का तार्तम ज्यान के दृष्टी से खंडन कर देते हैं तो जब सभ का पक्ष खंडित हो गया तो खंडन के बाद में दूसरा भी सब्द है मंडन तो अब अपने सिध्धांत का भी तो मंडन करना है ना तो अब जिनका सिध्धांत पहले ही खंडित हो चुका है उन्होंने स्री जी को प्रश्ण किया, स्री जी को क्या प्रश्ण किया, कि आपके सद्गुरु कौन है, ऐसे ही प्रश्ण किये थे ना, आपके सद्गुरु कौन है, आपकी साखा क्या है, साला क्या है, आपका स्थान कहा है, निवास कौन सा है, गोत्र कौन सा है ऐसे प्रश्ण किये थे तो उनहीं प्रश्ण को सिल्सिले में उसी प्रकरण में दो अलग-अलग चौपाईयां हैं उसे प्रकरण को आप देखी जएका 72 और 73 नमबर की सौपाई एकी श्माइए 2 नमबर की चौपाई है एक प्रश्ण है और 73 नंबर चौपाई के पहले चरण में प्रश्ण किया है कि आपकी बुद्धी कौनसी है आपका ज्यान कौनसा है तो दो प्रश्ण अलग-अलग हुए तो जैसे अलग-अलग प्रश्णों के उत्तर स्री जी ने अलग-अलग चौपाईयों में अलग- बाते आजाने चाहिए थी उन्होंने दो प्रश्ण किये कि आपका सास्त्र कौनसा है क्योंकि सास्त्र का आर्थ होता है शासयते ये न सास्त्र है उनका प्रश्ण ये था कहने का मतलब ये था कि ऐसा कौनसा ग्रंथ है जिसके द्वारा आप अध्यात्म के मार्ग में चलने के लिए निर्देश प्राप्त करते हैं शास्त्र का मतलब यह होता है कि जिसके द्वारा आप अध्यात्म के छित्र में दिशा निर्देश प्राप्त करें दिशा निर्देश को कहते हैं अंग्रेजी में गाइडलाइन्स कौन से ग्रंथ से आप गाइडलाइन्स प्राप्त करते हो और थात किस ग्रंथ का आधार ले करके आप लोग चलते हो और दूसरा प्रश्ण ये था कि आपकी बुद्धी कौन सी है तो दो प्रश्णों के अलग-अलग उत्तर दिये श्री जी ने और कहा सास्थर श्रवन श्री भागवर सास्थर कितने वैसे आए खटदर्सनी खटशास्थर वेद्यास बोलते हैं न ये चुपए तो सबको याद है तो घटशास्थ्र में कौन-कौन से सास्थ्र आते हैं बताना सांख्य, वैसेशिक, न्याए, मिमानसा, वेदान्त और योग छे सास्त्र हो गए? भागवत सास्त्र कहां से आया? भागवत सास्त्र है कि पुराण है कोई बताएगा? भागवत तो पुराण है, ठेके? तो इसको सास्त्र में क्यों लिया? शास्त्र के उत्तर में भागवत के इसलिए कहा, क्योंकि जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि सास्त्र का मतलब होता है, जिससे हम दिशा निर्देश लेते हैं दिशा निर्देश कैसे लेते हैं? भागवत में हमारी ऐसी कौन सी बात है? जिसका आधार हमें जागनी की ब्रह्म्हाण में लेने की बात की गई है तो आप प्रकास की वाणी पढ़ेंगे प्रकास की वाणी में क्या कहा? रास प्रकास छोड़ो जिनखिन जो बीतक अपनी परवान जी ठीक है? इसी तरह से एक और चोपाई है एड़े पगले आपने चालिए कौन से पगले में? किस रास्ते में चलना है? जैसे रास्ते में ब्रज से रास में जाते हुए ब्रह्म्हाण सिष्टियों ने चल के दिखाया अर्था प्रेम और समर्पन तो प्रेम और समर्पन की जो बात है वो भागवत के अंदर है लेकिन कहां पर भागवत के दसवे इसकंद में दसवे इसकंद के अंदर 83 अध्याय प्रमोख माने गए हैं उनमें से भी 83 में से भी 35 अध्याय माने जाते हैं और 35 में से भी 5 अध्याय जिसके अंदर रास की लिला का थोड़ा सा वर्णन करने का प्रयास किया है और वो थोड़ा सा प्रयास है कैसे किया आप वाणी पढ़ेंगे तो थोड़ा सा पदा चलेगा हमने तो कभी पढ़ा नहीं पढ़ने भी नहीं दिया अगूँ ने रुमाल में लपेटा रखा और फिर इस वाणी के सामने बैठ करके जो जैसा बोलता गया हम सुचते कि हाँ महाराज कह रहे होंगे तो सही कह रहे होंगे और ये सही कह रहे होंगे ने हमारे समाझ को कहां पहुचा दिया है हम सोच नहीं सकते मैं ने कहा ना जागरित बुद्धी के वाणी को 11,000 और स्वपनिक ता कि जब हम बात करते हैं तो उसमें पांच अध्याई रास में ऐसा वर्णन आता है कि सुक्देव जी ऐसा कह रहे थे परिक्षित से कि मैं जो वर्णन करने जानों तुम बीच में टोकना नहीं ठीक है ये प्रसंग सबने सुना होगा वैसे तो जैसे ही बीच में टोक दिया परिक्षितने की ऐसा कैसे हो सकता है आगे वर्णन हुआ नहीं तो क्या कहा भागे जोस कहे पंच अध्याई तो वो पांच अध्याई जोस में कहें कि जोस के भागने के बाद कहें जोस में कहे हैं कि जोस भागने के बाद कहें? बताईए भागे जोस कहे पंच अध्याई तो जोस के भागने के बाद कही गई है तो जोस के भागने के बाद में कौन सी बुद्धी थी? स्वपनिक बुद्धी थी जोस के भागने के बाद में स्वपनिक बुद्धी से जो वर्णन किया वो अनुमान का ज्यान है कि वस्तविक ज्यान है अनुमान का ज्यान लेकर कि हम भूले नहीं समा रहे हैं और जोस में आवेस में जो अवतरित ब्रह्माणी है उसको हमने क्या किया आवेशित ब्रह्म्हमाणी को जिसको हम साक्ष्यात स्वरूप कहते हैं एक तरफ हम क्या कहते हैं ए भागवत कागद तुम्हारा है ना मैं भागवत की खंड़नी थोड़ी कर रहा हूँ मैं कहे रहा हूँ ए भागवत कागद तुम्हारा कागत का मतलब चिठी किस ने भेजी राजी के हुकम ने राजी ने प्रत्यक शुरुम से नहीं भेजी है राजी के हुकम ने भेजी है यह भागवत कागत तुम्हारा कागत का मतलब होता है चिठी आपके पती परदेश चले जाते हैं और परदेश से आपको अगर चिठी भेजते हैं चिठी घर में आती है और चिठी आने के दो साल के बाद में चार साल के बाद में आपके पती भी घर में आते हैं तो आप प्रत्यक्स पती को पानी पिलाना छोड़ करके क्या चिठी की पुजा करोगे? चिठी को तो हम सहेज करके रखे हुए, सम्हाल करके रखे हुए, फ्रेम में सजा करके रखे हुए, आरती कर रहे हैं, उसी चिठी को बाच रहे हैं, पती प्रत्यक शुरूप से आपके सामने विराजमाने उसको पानी भी नहीं पूछ रहें वाणी को क्या कहते है किसका स्वरूप है किसका स्वरूप है स्वरूप साहब कहते है ना साहब का स्वरूप है तो वाणी क्या है आरतियंग चतुरदस केरी पांत स्वरूप में एक भैरी ये सिर्फ आरति गुमाने के लिए या फिर अकल में लाने के लिए समझ में लाने के तो एक है चिट्थी और एक है साक्षात स्वरूप हमने क्या किया साक्षात स्वरूप को छोड़ दिया पीठ दे दिया और चिट्थी को ही पकड़ करके बैठे और हम क्या केते हैं चिट्थी पढ़ने से पती की पहचान होती है अब पत्ती आचुके हैं, फिर भी हम चिठी पड़ रहे हैं और हम क्या केते हैं, अब इसके बाद, अब असली बात और आगे है सास्त्र स्रवन स्री भागवत का तो पता चल गया कि भागवत में कौन सी बाते लिखी है, जिसके कारण सास्त्र कहा है अब जागरित बुद्धी को ग्यान भी समझ में आया कि जागरित बुद्धी का ग्यान तो ये वाणी है, दो अलग-अलग प्रश्णों का उत्तर है अब आगे कुछ सुन्दर साथ तर्क दिया करते हैं, जो भागवत के पक्षधर है वो ये तर्क जेते हैं कि अगर भागवत जागरित बुद्धी का ग्यान नहीं होता तो भागवत सुनने से देवचंदर जी जागरित कैसे होते हैं क्योंकि 14 वर्स लो नेश्ठाबंध वचन ग्रहे सबसार 40 वर्स की उमर में हके दिया दिदार तो भागवत को 14 वर्स तक सुनने पर देवचंदर जी को दर्शन में ऐसा तर्क दिया करते हैं अब उन्होंने सायद विचार नहीं किया है या फिर विचार करने के बावजुद्वी जैसे मैंने पहले का स्वार्थ वस इसी तर्क को सामनी सुन्दर साथ के सामने प्रस्तूत करते हैं सामनी सुन्दर साथ सोचते हैं कि महराज की बुद्धी के सामने गुरु वाक्य ब्रह्भ वाक्य कहते हैं अब ब्रह्म के सामने अगर प्रस्ण खड़ा कर दिया, ब्रह्म तो आमें परम्ध हम से निकालेंगे, तो सावाल खड़ा नहीं कर सकते। लेकिन Rajaiding Paramdhahum से नहीं निकालेंगे। अगर आप प्रस्ण करेंगे, Rajaiding Paramdhahum से नहीं निकालने वाले। अब कुछ प्रस्ण है ओप इनको अपना प्रश्ण भी कह सकते हैं मेरा प्रश्र भी कह सकते हैं मेरे कुछ प्रस्ण है जो आपको यह सुचने पर मजबूर करेंगे कि भागवत से देवचंद्र जी को धरसन नहीं हुआ पहला प्रश्ण अगर देवचंद्र जी को भागवत सुनने से दर्शन हुआ है आपकी मान्यता के अनुसार भागवत लिखने वाले कौन शुगदे हो चाहिए व्यास जी हो आपकी मान्यता के अनुसार यह मान्यता भी आगे इसपस्ट हो जाएगी आपकी मान्यता के अनुसार शुगदे और व्यास जी अगर भागवत के लेखक के तो उनको दर्शन हुए भागवत के लेखक को दर्शन हुए नहीं हुए परिक्षित को दर्शन हुए भागवत सुनने से नहीं हुए परिक्षित को दर्शन हुए भागवत सुनने से नहीं ह विसके अधर परमधाम की आत्मा थी इसलिए दर्शन हुए गांग जी भाई गांग जी भाई तो परमधाम की आत्मा थी साथ में ही भागवत सुनते थे उनको दर्शन क्यों नहीं हुए? इसका मतलब भागवत सुनने से धर्षन नहीं हुआ है देवचंद्र जी ग्यारा वर्ष की उम्र में उनके अंदर इच्छा उत्पन्न होती है जब भया वरस अग्यारमा तब मन उपजयो विचार मैं कौन कहां से आई या कहां मेरो भरतार तब से लेकर उनके जीव की पात्रता बननी सुरू होती है वो भागवत के आधारित कृष्ण जी के पीछे नहीं दोड़े है वो परमात्मा की प्राप्ती के लिए दोड़े और वो कृष्ण जी को भागवत का आधार लेकर के परमात्मा मान रहे थे इसलिए उन्होंने भागवत सुना पहले 11 वर्ष से लेकर के 16 वर्ष तक गाउ में जो मुर्ती थी पिंगल स्याम की उसकी परिक्रमा करते थे उसके बाद उससे संतुष्टी नहीं हुई कच चले गए वहां जाकर के अलग-अलग मतमत आंतरों में कनफटे वहरागियों में, कापालिक लोगों में गए और मस्जीद में गए, अलग-अलग जगपर गए सन्याशियों के पास गए, राजगुरूं के पास गए अलग-अलग जगपर जाकर के खोज किया हरिदास जी के पास गए वहाँ जाकर कि अखंड की उन्होंने कुछ खुशबू पाई और अखंड की खुशबू पाने के बाद में अब उनको लगा कि सायद अब मुझे थोड़ा और आगे जानना है तो हरिदास जी ने कहा कि तुम्हें और आगे जानना है तो कांजी भट के पास चले जाओ वहाँ जाकर के उन्होंने 14 वर्षतक भागवत सुनी भागवत वैसे नीरंतर सुनते तो उनको दर्शन नहीं होता उनकी पात्रता बन रहे थी और पात्रता बनने के बाद भी परिक्ष्या हुई और परिक्ष्या होने के बाद जब दर्शन हुआ थोड़े से प्रश्मत अभ श्यामा जी ने कहा, मैं आपको नहीं जानती, अगर भागवत आधारित स्वरूप ने दर्शन दिया होता, भागवत ने तो पहले से क्रिश्न जी के स्वरूप का वर्णन तो था ना, कि क्रिश्न जी कैसे दिखते हैं, अगर वैसा स्वरूप सामने आ जाता, तो क्या देव जी कह देते कि मुझे पता ने आप को ने मेरी अंतर आत्मा ये गवाई दे रहे कि आप मेरे धाम के धनिये लेकिन वैसे में नहीं पैचान थी आधार तो भागवत का ही था लेकिन फिर भी वह नहीं पैचान पाई इसका मतलब उस सोरुप ने भी दर्शन नहीं दिया तो यह हो गए कुछ प्रस्णा उसके बाद देवचंद्र जी को जब दर्शन हुआ दर्शन होने के बाद में उन्होंने भागवत की चर्चा कितनी बार की सुनी नहीं कि सुनने के जरूरत नहीं थी कितनी बार भागवत की चर्चा की बितक में किसी चोपाई में आती है कि देवचंद्र जी ने भागवत की चर्चा की हो देवचंद्र जी से तार्तम लिया मिहिर राज जी और गोवर्धन जी ने जरूरत थी कांजी भट का गरतो पास में था ना आगे प्रसंग भी आता है कि उनके पिता जी एक बार लेके चले जाते हैं कांजी भट के पास में तो भागवत के आधार की बुद्धी रखने वाले कांजी भट की इस्थिति क्या हो गई थी उस समय कांजी बट की हालत क्या हो गई थी अगर भागवत जागरीत बुद्धी का ज्यान हो था तो कांजी बट को उन दो छोटे-छोटे बालकों का जवाब दे देना चाहिए था क्यों नहीं दिया ठीक है अगला प्रस्ण हरिदास जी किसकी सेवा करते थे बाके बिहारी और बालमुकुन जी की आधार क्या था आधार क्या था उसका भागवत है ना भागवत आधारी वो करते थे ना सेवा भुजा बाके बिहारी और बालमुकुन जी की उन्हेंने बाद में तार्दम लिया शायद अच्छी तरश से जानते होंब तार्थम लिया ना अरिधारिधास जी ने से लिया दे अट यूट आवत लेने की ज़रूरत क्यों पड़ी भागत तो वह पहले से सुन रहे होंगे भागत आधारेती say ba कर रहे थे वह तो तार्थम लेने की जरूरत क्यों पड़ी अथा स्रीजी हरिद्वार से पहले स्रीजी जब सूरत पहुंचे सूरत में एक तो विद्वान थे वेदान्त के भीमभाई भागवत के दो प्रकांड विद्वान थे गोविन जी व्यास और स्यामभट ठीक है उन्होंने तारतम लिया स्रीजी से भागवत छुड़ाई स्रीजी ने और तारतम दिया क्यों दिया उनको भागवत सुनने की शिक्षा दे सकते थे ना कि हाँ आप तो भागवत के वैसे ही विद्वान है आप तो जागरित सबसे भागवत छुड़ा रहे श्रीजी और आज श्रीजी के स्थान पर बैठने वाले श्रीजी का नाम लेने वाले श्रीजी की वाणी पढ़ने वाले क्या कर रहे हैं कह रहे हैं भागवत तो जागरित बुद्दी का गयाने हमें भागवत की कथा करनी चाहिए और वाण आगर अबको उदाहरण लेना है ब्रज और राश का तो उस भागवत के अंदर ब्रज और राश की लिला पहस्ट चा जो यह कहते हैं कि भागवत व्यास जी और शुक्देवजी के रचना है आज जो भागवत हमारे समाज में उपलब refugee उसके लेखक व्यास जी और सुकदेव जी नहीं है ज्यानपिट के स्टॉल में साइद अभी तो स्टॉक से बाहर हो चुकी है भागवत यथार्थम कुछ दिन के बाद में आपको मिल जाएगी उसको आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि भागवत सुकदेव जी की रचना नहीं है सुकदेव जी ने जो लिखी होगी वो आज उपलब्ध नहीं है क्यूं नहीं है क्योंकि प्राचिन ग्रंथ हमारे सामने अब है नहीं दूसरी बात आज के ग्रंथों में आज जो हमारे सामने ग्रंथ है उनमें बहुत सारे मिलावट है और भागवत में तो इतनी सारे मिलावट है कि आप कलपना नहीं कर सकते आज जो भागवत है उसकी कहानी उसका जो इतिहासे मैं आपको बताओ तीरुपती का नाम सुना ना अपने जगा का नाम है वहां से आचरी की जो डिग्री मिलती है न एम में जो करते हैं तो उसके सिलेबस में उस्तक पढ़ाया जाता है संस्कृत साहित्य का इतिहास तो सस्कृत साहित्य की इतियास में भागवत की इतियास के बारे में बताया गया है जिसमें ये लिखा है प्रमाण के साथ में बाकाइदा प्रमाण के साथ में ये लिखा है उस समय के भोज के समय के जो भोजपत्र उपलब्द है उनका आधार ले करके और उस समय के लिखे गए ग्रंथों का आधार ले करके प्रमाण दिया गया है उसमें लिखा राजा भोज के समय में एक ग्रंथू पलब्द था भागवत नाम का जिसमें 4000 के लगवग स्लोक होंगे लोग चतु स्लोक की भागवत कहते हैं न तो 4000 के लगवग स्लोक थे और वो स्लोक कठीन भासा में थे भासा तो संस्कृती थी लेकिन कठीन संस्कृत थी तो उस समय में राजा भोज के दरवारी जितने थे उनमें से एक दरवारी का नाम था जैदेव उनके दरवारी कवी थे, संस्कृत में काव्वे लिखा करते थे तो उनको जब दिखाये गया कि क्या आप इसका अनुवाद कर सकते हैं अनुवाद मतलब ट्रांसलेशन तो इसका अनुवाद कर सकते हैं या इसकी टीका कर सकते हैं तो जैदेव ने उसको देख करके कहा कि मैं नहीं कर सकता मेरा भाई है वो मुझसे बड़ा विद्वान है वो कर सकता है उनका नाम था बोपदेव लेकिन वो बोपदेव क्या थे वो भकड आउधूत की तरह थे जंगल में रहा करते थे तो बोपदेव के पास में वो पत्र पहुचाया गया दिखा करके कहा गया कि क्या आप इसका अनुवाद कर सकते हैं वोले कर तो सकता हूं लेकिन मुझे छह मैने का समय चाहिए तो अब राजा ऐसे होते हैं आगा शार महीने में तो राजा ने आप कोई और है नहीं ट्रांसलेट करने वाला तो उसको दे दिया अच्छा कर दो तो बोब देव ने छे महीने का समय लगा करके उसका अनुवाद किया लेकिन अनुवाद कैसे किया एक स्लोक को उन्होंने व्याख्या जब की तो चार स्लो के रूप में व्याख्या की एक एक चरन के एक एक स्लोक हुए समझ लिए सामने रूप से समझना है तो एक चरन को एक स्लोक की रूप में लिख लिया तो 4000 स्लोक की व्याख्या सामने रूप में 16000 स्लोक के रूप में तो स्लोक बढ़ गए ठीक है अब जब व्याख्या करता कभी काव्य की सैली में व्याख्या करता है स्वामी जी सुभा दो प्रकार के काव्य की बात कर रहे थे ना रहस्यवादी छायवादी वगर तो कभी जब व्याख्या करता है एक होते हैं यथार्थवादी जो कभी होते हैं वो तो वास्तवी वास्तवी व्याख्या करेंगे ल अर्थ का अनर्थ कर देते हैं अब आज के युग में जो भागवत उपलब्ध है उसको खुल करके देख लें और सच्चाई को आप कुछ देर के लिए हर प्रकार के दुराग्रह को स्वार्थ को एक तरफ रह करके सोचें कि सुगदेव जी अगर भागवत लिखते व्यास ज कि कथा लिखते ना कि किसकी कथा लिखते हो कृष्ण जी की कथा लिखते हमें भी तो राज जी ने जब स्री जी ने सास्त्र स्रमण स्री भागवत लिखा है तो कृष्ण जी की लिलाओं के लिखा है ब्रज की लिलाओं के लिखा है या फिर दुनिया बर के राजाओं की कह वर्णन होना चाहिए लेकिन भागुवत में तो इतने गपोड़े हैं आप एक बार पढ़ेंगे तो सुचेंगे कि ये धर्मगरंद थे हवन के अंदर यग्यों में पसु बली की जो बात आती है भागुवत में मिलेगा आपको सतीप्रथा का नाम सुनाएं सतीप्रथा किसको बोलते हैं एक इस्त्री का पती महर जाए तो उसको भी चिता में जला देना चाहिए ऐसा वर्णन आपको भागुवत में मिलेगा भागुवत में आपको वर्णन मिलेगा कि कोई एक राजा था ससीविंदु नाम का उसकी पताने कितनी करोड रानिया थी 6 कर समुद्र बन गए समुद्र मतलब सागर आप क्या कलपना कर सकते हैं कि कि किसी रथ के पईये दस जाने से या किसी रथ के पईये के चलने से वहाँ पर सागर बन जाए पृत्वी का जो परिमाण है वो 50 करोड योजन का बताया जाता है तो ऐसे भागवत को आप गपोड़ा आते तो इस परस्ट हो चुकी है पहली बात ये कि भागवत जागरित बुद्धी का ज्यान नहीं है दूसरी बात ये कि भागवत सुनने से जागरी नहीं होती है अब तीसरा प्रस्ण ये है कि फिर भागवत की कथा क्यों भागवत को वरियता क्यों दे जा रहे वाणी के उपर 11,500,000 का difference क्यों इसलिए साफ कह रहा हूं किसी को बुरा लग सकता है लेकिन वानी को आगे बढ़ाने के लिए ब्रह्मा वानी को प्रकाशित करने के लिए अगर किसी को बुरा लगता है तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है वाणी कहती है गोविंद के गुणगाय के तापर, मागत दान और भागवत सिखाती है भागवत में एक प्रसंग आता है इसमें लिखा कि एक निश्चित कोई तीथी है सावन के महिने में या किसी एक महिने में जिसमें सोने के सिंहासन के उपर भागवत को रख करके आप दान करते हैं तो आपको मोख्ष की प्राप्ती होगी दान किसको करेंगे? किसको दान करेंगे? जो भागवत कर रहा है अब जिसको इस तरह से लाखों की आय हो रही है लाखों का चढ़ावा आ रहा है वो ऐसे थोड़ी कहेगा गोविन के गुण गाये कि ता पर्मागदान धिक धिक पडो मुझे धिक खाई रहे थोड़ी कहेगा कोई मैं खुद दान माग रहा हूँ भागवत करके तुम्हे धोड़ी कहोंगा कि दान मागنا गलत है ठीक है किसी वेक्ति ने क्योंकि आज तो थोड़ा पड़े लिखे लोगों का यूग है किसी वेक्ति ने एक बहुत अच्छी पोस्ट लिखे थी फेस्बुक पे उसने लिखा कि ये दुनिया ये धन संपति ये धन दौलत सब मोहम आया है ऐसा बताने वाले महाराज ऐसा बताने का पांसलाक रुपय लेते है समझे ठीक है तो ऐसा बताने का आधार क्या है भागुवत ठीक है अब एक है दुकान और एक है सेवा समझ रहे दुकान है आये का साधन और सेवा में क्या होता है अपना भी चला जाता है अपना भी लग जाता है अब आप अगर वानी को प्रकासित करेंगे तो चड़ावा कहां से आएगा ठीक है तो वानी के आधार पर भागवत को वरियाता देना मैं भागवत को माना थोड़ी कर रहा हूं मैं यह कह रहा हूं कि भागवत कागध है भागवत चिठी है भागवत सास्त्रश्रमण श्री भागवत है भागवत में ब्रज और राष्की लिला का वणन है जिसका आधार लेकर के ब्रह्म शुष्टियां आगे चल सकते लेकिन आज ब्रह्म वानी के आने के बाद तो उसकी भी जरूरत नहीं है क्या दुनिया में किसी को पता नहीं भागवत सुने भी ना कि ब्रज में कैसे चलते थे वाणी में यह नहीं कहा है वणन वाणी में है कि नहीं भागवत से तो ज्यादा भी वणन है ना भागवत में तो पांच अध्याय में रास का वणन मिलेगा वो भी तो पांस प्रकरण अखंड के रास के हैं, बाकी के प्रकरण, पहले प्रकरण मोसागर से संबन दी थे, बाकी प्रकरण अखंड योगमाया के हैं, तो आप एक तरफ तो अनुमान पे आधारित ज्ञान को इतना बड़ावा दे रहें, और जब आपको उसी रास का वणन करना ह तो आप वाने आधार लेकर करिए, अगर आपको ब्रज की लिला का वणन करना है, तो आज कलस के अंदर गोकुल लिला का वणन है, है की नहीं, गोकुल लिला का वणन है, दान लिला का वणन है, अवतारों का प्रकरण है, तो आप वानी का अधार लेकर के भी कर सकते हैं, कि कही न कही कोई न कोई स्वार्थ है आज हमारे समाज में नाम के सुन्दर साथ की बात करें तो 30,000,000 से उपर की संख्या है ना है की नहीं लेकिन कितने लोग हैं जिन्नोंने वाणी को पड़ा हैं कितने लोग हैं 30,000,000 में 30,000 भी ऐसे हैं जिन्नोंने वाणी को पड़ा हैं क्यों नहीं पड़ा है क्योंकि 30,00,000 संख्या का आधार ही भागवत है जो भी सुन्दर साथ भागवत सुनकर के बने हैं उनको सुन्दर साथ कैसे बनाया जाता है साफ बात कहूं तो मान लीजे मैं भागवत कर रहा हूं तो मैं तीन दिन तक भागवत की चर्चा करूँगा उसके बाद में, जब दिक्ष्या की बारी आएगी, तो कान में क्या बोलूँगा? पता नहीं. ठीक है? आवाज थोड़ी आ रही है, मैं तार्तम के रूप में क्या बोल रहा हूँ या फिर कौन्छा मंत्र दे रहा हूँ? तो कान में मैंने कुछ भी बोल दिया, उसके बाद में बोल दिया कि आज से आप सुन्दर साथ हुए, आज से आपको ये करना है, तो स्रीवापुजा की गोटा थमा दी और उसके बाद बोला कि सुवसाम ये करना है, उस विचार को क्या पता? वो तो जैसे बेड़ चाल है, जैसे तोतारटु ग्यान है, वैसे ही वो सुवसाम सेवापुजा करेगा, मैंने यहां तक सुना है, कितनी सच्चा है मैं यह नहीं जानता, लेकिन गुजरात में एक प्रतिष्ठित मंदीर है, बहुत प्राचिन मंदीर है, जहां स्री जी पहुंच चुके थे, वहां के एक गीता के कुछ लोग लिखे हुए थे, वानी सोच करके, राध जी का सोरुप मान करके सिवा पुजा कर रहे थे, गीता के कुछ स्लोग लिखे हुए, जो पुराने जो पत्र होते हैं, अस्तले की तो वैसी कुछ किता में मिली उनको वानी की तो एक भी चोपा उसके अंदर थी तो सुन्दर साथ को तो ऐसे गुम्रा किया जाता है अब वाणी पढ़ेंगे तो दुकान बंध हो जाएगी इसलिए लोग क्या करते हैं कि वाणी को नहीं पढ़ने देना है मेरे साथ अव्यक्तिकत घटना एक घटी तुई सायद मैंने पहले भी एक बार जिक्र किया था सुन्दर साथ के बीच में जब मैं आठ नो साल का था मुझे भी आज भी वो दृष्य याद है मैं एक मंदिर में गया था निपाल में ही मेरे जन्म भूमी में मेरे घर के पास में पढ़ता है तो तो मैं उस मंदिर में गया प्रणामी मंदिर है उसमें जब मैं प्रणाम कर देगा कौन दुनिया वाले तो नहीं दे सकते भागवत लिखने वाले कहां गए परिक्षित को मुक्ती हुई कहां पर गए वैकुंठ गए ना आपको कहां जाना है परमधम जाना है ना अच्छा एक और सवाल चलते चलते पुछ लेता हूं भागवत से थोड़ा सा हटकर है लेकिन प्रसंग हुआ ही है ठीक है भागवत से प्रसंग से हटके है लेकिन लगबग लगबग प्रसंग वैसा ही है अक्षिराति धामधनी श्री राजी की पहचान आप इस जागनी की प्रम्भाण में करेंगे प्राणना जी के रूप में स्री जी के रूप में किसी भी र पह्तोनिए must अनुर योगमए लेड़े फे यो पहनलने कわか्याएगा या पहली बहिुस्त में कैसे जाएगा और जो परमधम में विराजमान सोरूप है लई तार्तम अजवालु सार वली स्रीजी आव्या आवार बोलते हैं आप सब तार्तम लेकर के आने वाला सोरूप स्रीजी का है तो उसको मानने वाला आठी बहिस्त में जाए और चौथी बुष्ट के स्वरुप का मानने वाला परमधामजा ये तो संभव नहीं है लेकिन ऐसी बुद्धी कहां से आती है जिस बुद्धी में ये बात आ सकती है कि किसी राजा के रध पे बैठ करके चलने से समुद्र बन सकते है तो ये भी मान सकता है कि चौथी बुष्ट को मान करके परमधाम जा सकता है तो इसी बुद्धी को किसने बनाया ऐसी जड़ बुद्धी कहां से हुई इस बुद्धी में जड़ता कहां से आई क्योंकि गपोडे सुन सुन करके बड़े हुए है उसी को सुन करके हमने अब तक का जीवन गुजा रहा है तो हम आज भी ये मानते हैं नहीं तो अगर आज हम वाणी पढ़ते छटे दिन का आवसर चल रहा है न आवसर तो है तारतम वाणी के अवतरण होने का जिसका मैंने पहले जिक्र किया एसा हो रहा है जिस तारतम वाणी के आवसर पर ऐसा किया जा लिए और जो सपनिक बुद्ध्धे का जिआन है उसकी महिमा क्या बताई गई है आज आज तो ये ब्रहाँ वाणी का मंच है ब्रहाँ ब्रहाँमानी के मंच से इतनी कड़वी बातें वैसे सोभा नहीं दिती और करने की जरुद भी नहीं थी लेकिन क्योंकि समाज दीन बदीन गहराएं में ही चलता जा रहा है हम उम्मिद लगाते हैं कि वाणी की चर्चा सुन करके सुन्दर साथ उपर की और जाएंगे और सुन्दर साथ क्या कर रहे हैं वाणी की चर्चा को थोड़ी देर के लिए सुनतो रहे हैं लेकिन फायदा कहां से हो रहा है वाणी से तो कोई फायदा नहीं दिख रहे ने लौकिक फायदा तो वाणी की चर्चा कौन करे आज होता क्या है लौकिक द्रिष्टी से अगर मैं देखूं तो वाणी की चर्चा किसी जगह पर हो रही है तो सुन्दर साथ सेवा कैसे करते हैं वैसे ऐसा नहीं की नहीं करते हैं करते तो मैं भाव से ही करते हैं लेकिन चढ़ावा कम आता है और भागवत आप कैसे भी, कितनी भी गरीबी वाली जगह पर जाएं। मैंने एक जगह देखा, प्रत्यक शुरूप से 2009 की बात है यह। नेपाल में एक ऐसी जगह है, जहां पर उस समय में सड़क भी नहीं पोँची थी। लगबग 7-8 किलमीटर तक पैदल चरके जाना पड़ता था, वहां के एक स्कूल में भागवत रखा गया था सापताहिक, और जब सापताहिक भागवत रखा गया, अंदिम दिन तक उन्होंने बताया, आयो जगोंने कि 30 लाख रुपय का डोनेशन आया था, 30 लाख रुपय का सकते हैं, भले ही राजी हमें कुछ भी कहें, वाने की जोपय भले ही हैं, महामती पूछे ब्रह्म स्रिष्टी को भाइकुंध जासे की धाम, भाइकुंध जाये चाहे हमें कोई लेना देना नहीं, हमें अभी चड़ावा चाहिए, तो इस प्रवृति के जो लोग हैं, वो जो सच में परमधाम जाना चाहेंगे, सच में अपनी आत्मजागरिती करना चाहेंगे, वो ब्रम्हवाणी को महत्व देंगे, ब्रम्हवाणी का प्रचार करेंगे, प्रसार करेंगे, वो सुनेंगे, सुनाएंगे, और इसकी प्रशिक्षन देंगे. दो आप्शन हैं दो विकल्प मैंने रखे हैं यह सिर्फ मेरी ही पुकारने आप भी अगर एकांट में बैठ करके चिंतन करेंगे तो आपको भी बता चलेगा आपको भी समझ में ये बात आजाएगी कि भागवत और वानी के बीच में कितना बड़ा अंतर है मैंने पहले कहा ना एक और जीरो का अंतर है एक स्वपनिक बुद्धी का ग्यान है एक जागरित बुद्धी का ग्यान है स्वपन और जागरिती में कितना अंतर है सत असत पटंतरो जैसे दिन और रात ठीक है अब एक रात्त्री का अंधकार है एक दोपहर का सुरज है रात्त दिन में चोरी नहीं हो सकती ठीक है दिन में चोरी नहीं हो सकती इसलिए कुछ लोग रात्री को पसंद करते हैं अब जिनको कुछ काम करना है आगे बढ़ना है और दीवस को दीन को पसंद करेंगे और जिनको चोरी करने हो रात को पसंद करेंगे अब विकल्प आपके हाथ मे तो है क्योको ब्रह्म्हों मानिक आधार लेकर कि मूल स्वरुप से जुड़ करके परमध् Сब्दों के साथ में सभी शुंदर시त्र साथ से माफ माघते छमा मागते हुए जिनका भी दिल दुखा हो मेरे शब्दों से सभी से माफी मागते हुए और एक बार और आगरह करते हुए कि मेरे इन बातों को ध्यान दे वाणी की पुकार को सुन ले श्रीजी की पुकार को सुन ले और आत्म जागरिती की पत पर आगे बढ़े इनी शब झाल झाल好्राणेजिंदी और सप्वे इसक्थाई को झाल सुटेजिंता ब्जडु सो की और झाल कैम है उतूईंगर, तकर आãy हमाहे।